सम्राट आज भी अपने अतीत को याद करके बड़े दुखी होते हैं कि उनके हाथ से किसी निर्दोष की हत्या हो गई। अरे ये हरा भरा पेड़ कैसे गिर गया? ठहरिए, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं इस पेड़ को अलग करने में, ताकि लोगों को आने जाने में तकलीफ ना हो? उस बूढ़े आदमी ने सच कहा था, तुम लुटेरों में से एक हो और शमशान रास्ते पर लोगों को लूटते हो।
अब तुम सब जान ही गए हो तो तुम्हारे पास जो कुछ भी कीमती चीज़ है सब हमें दे दो। बिच्छू महाराज की जय हो। महाराज, हमारा सैनिक जो राजदूत बनके सम्राट कुम्भा के दरबार में गया हुआ था, वह हमारा सैनिक सम्राट कुम्भा द्वारा ही मारा गया है।
वो कैसे करका?
महाराज, हमारे सैनिक को जो भाला लगा हुआ है उसे सिर्फ सम्राट कुम्भा के सैनिक ही रखते हैं।
करका, यह प्रमाणित हो चुका है कि हमारे सैनिक को उन्होंने ही मारा है, तो उन्हें जल्द से जल्द जवाब दो।
ऐसा ही होगा महाराज।
तुम्हारे पास जो कुछ भी कीमती चीज़ है जल्दी से जल्दी निकाल के दो हमें। सम्राट के पास समय कम था, इसलिए वे अपनी मुद्राओं से भरी थैली उन लुटेरों को दे देते हैं और फिर वे घोड़े पर सवार होकर जाने लगते हैं।
किधर जा रहे हो? हमें तुम्हारा घोड़ा काफ़ी पसंद आया है, उसे भी छोड़कर जाओ।
ये सुनकर सम्राट समझ जाते हैं ये लातों के भूत हैं, ऐसे नहीं मानेंगे। फिर भी सम्राट उनसे कहते हैं, मुझे एक ज़रूरी काम के लिए लंबा सफ़र तय करना है, इसलिए मुझे यहाँ से जाने दो, नहीं तो अंजाम बुरा होगा।
क्या तुम हमसे युद्ध करोगे? हम इतने सारे हैं और तुम अकेले मारे जाओगे, इसलिए ये घोड़ा छोड़ो और चलते बनो।
इतना कहने के बाद भी जब लुटेरे नहीं मानते हैं तो सम्राट को मजबूरन अपनी तलवार निकालनी पड़ती है। उसने तो चार प्रहार किए थे ना, चौथा प्रहार किसको लगा? अरे कमबख्तों, चौथा प्रहार मुझे। लुटेरों की हत्या करने के बाद सम्राट समझ जाते हैं कि उनकी तलवार साधारण तलवार नहीं रही, इस तलवार का सोच समझकर उपयोग करना पड़ेगा। फिर सम्राट स्वामी जी द्वारा बताए गए झरने की ओर पहुंच जाते हैं। स्वामी जी ने कहा था मुझे रास्ता झरने के भीतर जाने पर ही मिलेगा।
दूसरी दुनिया में पहुंचकर सम्राट आश्चर्यचकित हो जाते हैं और मन ही मन सोचते हैं, स्वामी जी की एक एक बात सत्य निकली। तेज गर्मी होने के बाद भी सम्राट अपनी मंजिल की तरफ निरंतर बढ़ते रहते हैं। प्यास से परेशान सम्राट अपनी और अपने घोड़े की यह दशा नहीं देख पाते और कहीं रुकने का फैसला लेते हैं। उन्हें आगे चलकर बहुत दूर विशाल पत्थर नजर आते हैं, जहां वे कुछ देर विश्राम करने का फैसला लेते हैं। सम्राट इस बात से आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि बड़े विशाल पत्थर की परछाई नहीं बन रही होती है। अचानक से वहां की ज़मीन हिलने लगती है और देखते ही देखते उस बड़े पत्थर पर किसी का चेहरा नजर आने लगता है। सम्राट जल्दी से अपने घोड़े को लेकर दूर हो जाते हैं। आखिर ये है क्या, सोचते हैं।
सुनो अजनबी, इस दुनिया से बाहर मैं ही निकाल सकता हूँ। हा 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 हा।
तुम कौन हो और तुम कैसे मुझे यहाँ से बाहर निकाल सकते हो?
मैं इस दुनिया का दरवाजा हूँ। अगर तुमने मेरे सवाल का जवाब सही सही दिया तो तुम इस दुनिया से बाहर जा सकते हो।
मैं तुम्हारे सवाल का जवाब दूंगा, पूछो सवाल। ऐसा सुनकर वह पत्थर राक्षस अपने चारों ओर सवाल का वातावरण बना लेता है, जहाँ पर हरे भरे पेड़ पौधे, जड़ी बूटी, फल आदि सब कुछ होता है।
मेरा सवाल है, तुम इस फलों के बगीचे से कोई भी तीन चीजें लेके आओ, लेकिन वे तीनों किसी हिसाब में होनी चाहिए।
सम्राट सोचने लगते हैं, मुझे यहाँ से तीन चीज़ें लानी हैं, लेकिन हर एक चीज़ किसी हिसाब में होनी चाहिए। काफ़ी सोचने के बाद सम्राट जाते हैं और नारियल के पेड़ से नारियल तोड़ लेते हैं और वापस आते आते अंगूर का गुच्छा भी साथ में ले आते हैं।
ये तो दो चीजें हैं, तीसरी चीज क्या लाए हो?
थोड़ा सोचने के बाद सम्राट फिर जाते हैं और बहुत सारी हरी घास लेकर आ जाते हैं।
तुम इन चीजों को किस हिसाब से लेकर आए हो, बताओ बताओ।
इस रेगिस्तान में चलते चलते मुझे बहुत तेज़ प्यास लग आई थी, जिस कारण से मुझे ज़रूरत के हिसाब से नारियल लाना पड़ा। और जब मैं ये नारियल लेकर आ रहा था तब रास्ते में मुझे ये अंगूर दिखे, जिसे मैं जल्दबाजी के हिसाब से लेकर आ गया। जब मैं इन दोनों को लेकर आया तो मुझे अपने घोड़े का ख्याल आया और मैं काफ़ी सोच के हिसाब से अपने घोड़े के लिए हरी घास लेकर आया हूँ। यानी नारियल को ज़रूरत के हिसाब से, अंगूर को जल्दबाजी के हिसाब से और हरी घास को सोच के हिसाब से लेकर आया हूँ।
तुम्हारा उत्तर एकदम सही है। अब तुम मेरी परछाई में आ जाओ।